बिस्मिल्य रख्वानि रहीम, असलाम लेकम, चिकन, पानी और आइल मिला के पकाएं और कमाल देखें जाइके का, तो शुरू करते हैं अपनी वीडियो एक किलो के क्रीब मेरे पास चिकन है, और कुछ इसमें गोल बुटी है, कुछ हड़ी वाला पीस है, तो आप अपनी मर्दी से कोई भी ले सकते हो, बगएर हड़ी के भी चिकन ले सकते हो, और हड़ी वाला चिकन भी ले सकते हो, तो मैंने इधर ऑइल गरम कर लिए, मैं आपक इसमें लाए रसमी में, यह मैंने फूल बड़ी प्याज ले, जिससे रफली मैंने काट लिए है, तेन टमाटर लिए है, एक फूल बड़ा टमाटर है, बाकी मेडियम साइज के, अगर आप चार डालना चाहे है, छोटे टमाटर हो तो चार भी डाल सकते है, इन दोनों यह हाप टीशो, यह भी इतमें डाल देगा, शुरू में भी डाल सकते हैं, अभी भी डाल सकती जबाब की मद्वियर, शुरू में मेरा मतलब यह है, जब आप ब्लूब यह है, जब ओईल और इसमाटर है तो इसमें से फ्रादर हो दिए, अभी पानि डाला है, कुछ जिकन फ्राई भी होगा और गाल भी जाया नमक इसलिए डाला है कि थोड़ा बहुत जो नमस है इसके शिकन के अंदर जाया और बाकी फिर फोड़ा जो नमस कमी जो लगेगी फिर उसके रवाद बुच्या करके नमस नदीर डाल लेंगे जिसना हमें रिक्वाइड हो अब यह फुल फ्लेम पे मैंने शोड़ दिया है फ्राई भी होगा पकता भी रहे हूँ अब कलर इसमें माशाला सियाच सुक है अच्छे से फ्राई पो चुकी है चिकन और को कलर देना बहुत लागी है पानी बिल्कुल द्राई होगे जब पानी द्राई हुआ तो चिकन में कलर आ गया अब जो और आप नजर आजाना स्यादा तो यह मैंने इससे निकाल देना है जो मैंने लेसन डाला था वो भी बहुत अच्छा सा तलरुपका भी आ चुक है और जितना मुझे और चाहिए मैं बस उतना रखूंगी बाकी और मैं सारा निकाल के तो आपको दिखाती है अब जिसमें चिकन फ्राइ किया था एक चमश यह ढाल दिया है और आदा चमश और अगर बाद में आपको दुरूज़त में सूस होके और खाम में या घी खाम में तो फिर आप और दाल सकते उपर से इतले कि वो चिकन का और यह बहुत अच्छा पक चुक है उसमें कोई कच्छा पन नहीं और जो और बचा है वो आप किसी डाल में कर रहे हैं तो उसमें भी आप यह डाल सकते हैं तो जाय का बहुत अच्छा हैगा वो जाया नहीं होगा हो तो यह मैं पकने के दिछोड़ रहे हूं अब बनाई इसके करनी है इसके मुसाले के साथ तो मैं आपको तिखाती हैं जैसी पुछ थोड़ा पानी ड्राय होता है तमाटर प्याज बुर्ट अच्छे से चिकन के साथ भूल चुके हैं और आईल नजर आ रही है और अब इसमें मैंने सुछ भी नहीं डाला सिरफ तमाटर प्याज आपके सामने शामिल किया एक नमक इसमें डालूँगी लेवल करके एक टीस्पून पहले भी जाला है हाफ और लेवल करके एक टीस्पून डाल दिया कुट्टी बिट्चे ऑप्शन है अगर आप डालना चाहे तो डाल सकती है लाल मिले पुर्डर एक टीस्पून या स्वी ताइप थोड़ा चमचु लाशे खर्दी वान पूर टीस्पून जो क्ले में थोड़ा कम चले लगी जीर फाल भाटार जोड़ा धनिया पुर्डर एक टीस्पून और यह दो तीस्पून गरमाशना नेवल करके एक टीस्पून से थोड़ा कमी है अर यह लुग से थोड़ा सा फलेम ज़रा तेज है अब इसकी बुनाई कनाय यह मसालों का। अब जैसे ये बुनता है न मसाले डालने हैं उसका कच्छाबन फत्म होता है तो इसके बाद दिखाते हैं तो इसमे लेहर फोने रही मसाला बहुत अच्छे से बुनी चुक है जो मसाला बने डालने वह भी हो चुक है अच्छा सा बूल चुक है तो इसमें जाएगी दही एक कप दही ये चुला मैंने हलका खान दिये और ये हरी मिर्चे ये बड़ी वाली नूटी वाली हरी मिर्चे इन तो को इतना वो इतनी तेजी नहीं होती अधरक है थोड़ा सा ये इसमें डाब देंगे अब इसे था मिक्स करने है और जैसे ये ओएल नदर है तो मैं फिर आपको दिखाती हूं और मैंने इसे ढखते छोड़ना है लो प्लेम पे छोड़ना है कि आप पानी द्रायने करना हमें इसकी ग्रेवी किसे चाहिए मसाला जिसे हम कहते है वो चाहिए और मैं इसमें थोड़ करना चाहिए तो ज्यादा भी कर सकते हैं और जब मैंने मसाले डाले थे न तो मैंने आपको दिखाया था कि मसाले भूंडे है अगर आपको पानी कम लगे तो थोड़ा सा हाथ से नहीं कैसे दो तीन दफ़ा ऐसे यू यू करके आप चिड़क दे पानी ज्यादा नहीं करेवर पिर आपको बहुत ही मदेगा मिले इस पिन नहीं रख महने रही है यू मैं आपको दो मिनट के बाद दो नहीं है जैसे यू नजर आया है तो धकन हता दिया और ये हरी मिर्चे हैं ये चार से पांच हरी मिर्चे अगर आपको पसंदे टाल दे इसे ये हुआ कि ठोड़ा सा धनिया जूटे में बाद में भी डालना है तो अब मैंने चुला बंग कर देना और 18 में आ चुका है और मजीज चब पकना बंगू है तो और इसमे बाद बंग कर दें तो इसके बाद 2-3 मिनिट से ऐसी चोड़ दूँए फिर ड़ी शोड़ दें बिस्मिल्य रह्मान रहिम बहुत ही मज़े की ये रेस्पी आप सब के लिए हाजर है और आप इसे चिकन मसाला भी कह सकते हो रेस्टोरन स्टाइल है जरूर ट्राइ कीजिएगा अगर दावत कर रहे हैं तो दावत के लिए भी ये बहुत ही एक अच्छा खाना आप ये तैया कर सकते हो अगर वीडियो अच्छी लगे तो लाइक देना मत मूला करें और चैनल पर ने तो प्लीज मुझे सपोर्ट करने के लिए चैनल को कर लें सब्क्राइब साथ में जो बेले जरूर प्रेस कीजिएगा उसे से ही आपको नोटिफिकेशन मिलेगा और फेस्बुक पर है लाइक कर दें शेयर कर दें हो सके तो आफ फालो कर लें और नेक्स वीडियो तक के लिए इजादत दें अल्ला हाफिस